Hello friends, welcome to my YouTube channel star world classes. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ साइंस के खंड गा की, जिसके अंतर्गत पूछा जाता है जीव विज्ञान। जो हम पेपर आपको बताने वाले हैं 2017 का है। इस पेपर के प्रश्नों को देखकर आपको कम से कम एक आइडिया लग जाएगा कि किस तरह से प्रश्न हमारे पेपर में पूछे जाते हैं। तो आइए बिना देरी करे हुए वीडियो को शुरू कर देते हैं। जैसे नाइन का में हमसे पूछा गया परिशेषिका का भाग है तो कौन सा भाग होता है, तो इसमें चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं जो आप देख रहे होंगे कि पहले में हमसे पूछा गया कि क्षुद्रांत या विद्रांत यानी बड़ी आंत या सीकम का, या फिर चौथा ऑप्शन की तरफ चलते हैं तो इसमें हमसे पूछा गया ये कोलन का भाग होता है, यानी इन चारों में से जो ऑप्शन सही हो वो आपको लिखना हुआ है। अगर अगले प्रश्न की बात कर लें तो खा में हमसे पूछा गया टी एच मॉर्गन ने अपना अनुवांशिक प्रयोग किस पर किया था, तो इसमें भी आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं कि किस पर प्रयोग किया गया था। तो चार ऑप्शन यहाँ से हम देख लेते हैं कि घरेलू मक्खी पर किया था या बालू मक्खी पर, फल मक्खी पर या से रस्ते मक्खी पर किया गया था। तो इसमें आपको सही ऑप्शन को बताना हुआ है। अगर अगले प्रश्न की हम बात कर लें तो हमसे पूछा गया है फेफड़ों को शुद्ध, फेफड़ों से शुद्ध रक्त आता है, यानी कहाँ से फेफड़ों से शुद्ध रक्त आता है, किसे बाएं आलिंद में आता है या दाएं आलिंद में आता है, या इसके अलावा आपको बाएं निलय या बाएं आलिंद की बात कर रहा है, बाएं निलय या दाएं आलिंद। यहाँ से आप देख पा रहे हैं चारों प्रश्न जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं इसमें जो भी सही है उसको आपको अपनी नोटबुक में लिख देख लेते हैं। प्रश्न नंबर घा, तो तंबाकू में पाया जाने वाला उत्तेजक पदार्थ क्या होता है? उत्तेजक पदार्थ का मतलब होता है कि नशीला पदार्थ जिससे हमें नशा आ जाए, तो इसमें कौन सा होता है? कैफीन होता है या S L S D, nicotine या मार्फिन होता है। तो इसका सही आंसर होगा निकोटीन। तंबाकू में जो पाया जाने वाला पदार्थ होता है वो याद रखिएगा निकोटीन। अगर हम कॉफ़ी की बात कर लें तो कॉफ़ी में कैफीन पाया जाता है, ये याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं तो दस के काम में हमसे पूछ दिया है कि परिवार नियोजन को परिभाषित कीजिए, यानी परिवार नियोजन क्या होता है इसकी परिभाषा देना है। नियोजित परिवार के लिए दो स्थायी विधियों का उल्लेख कीजिए, ये प्रश्न आपको पूछा गया था दो नंबर में। इसके अलावा अगर खा के देख लें तो स्वतंत्र अपव्यूहन से आप क्या समझते हैं, केवल रेखा चित्र द्वारा द्विसंकर क्रॉस समझाइए, यानी द्विसंकर क्रॉस को आपको रेखा चित्र के द्वारा समझाना है। या फिर हम गा की अगर बात कर लें तो गा में पूछा गया है एक मानव शुक्राणु का नामांकित चित्र बनाइए तथा उस कोशिका का नाम लिखिए जिससे इसका निर्माण होता है, यानी उसका चित्र बनाना है नामांकित शुक्राणु का, और ये भी साथ ही साथ लिखना है कि जिसके अंदर इसका निर्माण होता है। तो इस पर भी आपको मिलने वाले हैं पूरे दो नंबर।
आइए अब बात कर लेते हैं एलेवन का की कि एलेवन का में पूछा क्या गया था 2017 में, तो इसमें पूछा गया था पोषण क्या है, यानी पोषण किसे कहते हैं, पोषण की आवश्यकता क्यों पड़ती है, या पोषण के मुख्य प्रकारों का उल्लेख कीजिए, पाचन एवं पोषण में क्या अंतर है, यानी दोनों के बीच में हमको अंतर भी बताना है। ये प्रश्न पूछा गया था चार नंबर में। अगर आपको परीक्षा में प्रश्न नहीं पता है तो इसमें अथवा करके भी दिया गया था। अथवा में क्या पूछ दिया था, स्टैनले मिलर के जीवन का उद्भव के संदर्भ में किए गए प्रयोग का सचित्र वर्णन करना है। तो ये प्रश्न भी आपको पूरे दो दो करके चार नंबर का है। इसके अलावा मेंडेल के प्रतिकरण का नियम क्या है, मेंडेल ने जो नियम प्रस्तुत किया था प्रतिकरण का, उसको उदाहरण देकर उसकी व्याख्या भी करना है। अथवा में अगर ये भी प्रश्न आपको नहीं आता है तो इसके अथवा में पूछा गया था कि डार्विन के प्राकृतिक वर्णवाद के सिद्धांत का मुख्य चार बिंदुओं का उदाहरण देकर चाहिए समझाइए, यानी जो डार्विनवाद था उस पर चार पॉइंट लिखकर उसकी व्याख्या करना था। इसको चारों पॉइंट पर आपको एक एक करके चार प्रश्न, चार सॉरी नंबर मिलने वाले थे। आइए देखते हैं लास्ट क्वेश्चन जो ट्वेल्व नंबर था, इसमें क्या पूछा गया था। इसमें पूछा गया था रुधिर परिवहन को परिभाषित कीजिए, यानी जो रुधिर परिवहन उसकी परिभाषा आपको लिखना है। खुला बंद तथा दोहरा रुधिर परिवहन तंत्र को समझाइए कि खुला और बंद तथा जो दोहरा रुधिर वाहन होता है उसको आपको समझाना है। रुधिर की संरचना एवं कार्यों का वर्णन करना है कि रुधिर की संरचना देना है तथा साथ ही साथ रुधिर के कार्य क्या होते हैं उसको बताना था। तो इसमें आपको मिलने थे पूरे एक, तीन और तीन छः यानी सात नंबर इस पूरे प्रश्न पर आपके निर्धारित थे। यानी अगर ये भी प्रश्न आपको परीक्षा में नहीं आता तो इसके साथ भी आपको अथवा दे रखा था, यानी प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं। तो सभी लोग प्रकाश संश्लेषण जानते हैं कि हरे पौधे जो भोजन बनाते हैं इसको प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। तो इसी के बारे में पूछा गया था। प्रयोगों द्वारा सिद्ध कीजिए कि प्रकाश संश्लेषण के लिए प्रकाश एवं कार्बन डाइऑक्साइड आवश्यक है, यानी प्रयोग करके इसके भी दिखाना था कि जो प्रकाश संश्लेषण होता है तो उसमें जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड और प्रकाश दोनों ही आवश्यक हैं। तो बिल्कुल आवश्यक है क्योंकि प्रकाश जो संश्लेषण क्रिया होती है वो दिन के समय भी होती है और कार्बन डाइऑक्साइड की भी आवश्यकता पड़ती है। तो इस पर भी आपको मिलने वाले थे पूरे तीन नंबर। तो इस तरह आपने देखा कि किस तरह से प्रश्न 2017 में आपके विज्ञान के पेपर में पूछे गए थे। तो इन प्रश्नों को भी आप अच्छी तरह से तैयार कर लें। हो सकता है 2022 की बोर्ड परीक्षा में ये प्रश्न रिपीट हो जाएं तो आपको उसका फ़ायदा मिल जाए। वीडियो अच्छे लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक रखिए अपना ख्याल। Thanks for watching and bye bye.